मेरा पत्नी मनरेगा से भी काज किए हैं और नली गली में भी काज किए, पूरे वार्ड में काज किए हैं। इसलिए मैं इस बार अपने खुद खड़ा हो रहे हैं कि विकास में और गति बढ़े।
अगर आप जीत जाते हैं, अगर आपके द्वारा लगातार दावा किया जा रहा है कि हम तीन पंचवर्षीय में हमारी पत्नी उप मुखिया थी तो विकास की है, तो आपके द्वारा अब कौन सा ऐसा कार्य रह गया है जिसे आप पूरा करना चाहेंगे?
जी, मेरा सामाजिक भवन सामाजिक भवन और पोखरा का घाट अधूरा है, वो सबसे पहले हम करेंगे, सामुदायिक भवन बनाएंगे और नली गली जो भी काज अधूरा है मैं अपने स्तर से अच्छा से काज करेंगे।
त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर के सारी सरगर्मी तेज है। इस चुनाव में सबसे ज़्यादा फोकस वार्ड सदस्य के पद पर होने जा रहा है, या यूं कहें तो वार्ड सदस्य के लिए इतनी पसोपेश है कि एक घर से कई सदस्य वार्ड सदस्य के लिए दावेदारी कर सकते हैं। और हमारे साथ अभी त्योंथ पंचायत के वार्ड नंबर नौ के निवर्तमान मुखिया उप मुखिया पति रंजीत यादव हैं, जो इस बार अपने वार्ड नंबर नौ से वार्ड सदस्य के तौर पर दावेदारी ठोकेंगे। हम उनसे जानने का प्रयास करते हैं कि तीन पंचवर्षीय उनकी पत्नी उन्हीं के पंचायत की उप मुखिया थी, बावजूद विकास अधूरा क्यों रह गया। रंजीत जी, आप वार्ड सदस्य का चुनाव क्यों लड़ना चाह रहे हैं?
धन्यवाद। मेरा पत्नी रीता देवी 2006 से लेकर 2021 तक उप मुखिया रहे और मैं इस बार कैंडिडेट के रूप में खुद आ रहे हैं। मेरा पत्नी विकास के लिए वृद्धावस्था पेंशन, विधवा पेंशन, लक्ष्मीबाई सामाजिक सुरक्षा पेंशन, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्धावस्था पेंशन और मुख्यमंत्री वृद्धजन पेंशन के रूप में कार्य किए और नली गली और नल जल का भी कार्य पूर्ण रूप से हो गया है और नली गली के कार्य हुआ है और कुछ अधूरा है और जो कार्य अधूरा है वह मैं पूर्ण कर दूँगी।
अब तक आपकी पत्नी वार्ड सदस्य थी, वार्ड क्रियान्वयन समिति में सरकार के द्वारा पहली पंचवर्षीय ऐसी थी कि जिसमें राशि ट्रांसफ़र की गई थी। आप उस राशि को देख रहे हैं या अपने वार्ड के विकास को देख करके आप खुद वार्ड सदस्य के, के लिए दावेदारी कर रहे हैं?
मैं अपने विकास के लिए दावेदारी में आए हैं और अच्छी तरह से मैं विकास करूँगी।
आपके द्वारा या आपकी पत्नी जो है निवर्तमान वार्ड सदस्या सह उप मुखिया थी, उनके स्तर से इन पंद्रह वर्षों में आप अपने वार्ड में या यूं कहें तो आपकी पत्नी के द्वारा क्या-क्या काम कराया गया है जो आप जनता को प्रेरित कर सकते हैं, जनता को विश्वास दिला सकते हैं कि हाँ अगर मैं आता हूं तो मैं विकास करूंगा।
मेरा पत्नी मनरेगा से भी काज किए हैं और नली गली में भी काज किए, पूरे वार्ड में काज किए हैं। इसलिए मैं इस बार अपने खुद खड़ा हो रहे हैं कि विकास में और गति बढ़े।
चौथा पंचायत अब तक देखा गया है कि बहुत विवादित पंचायत माना जाता है, जहां पहले जब हाई हैंड में कैश दिया जाता था पेंशन की, उस समय भी काफ़ी लोगों ने सड़क जाम किया था। उस समय भी आप उप मुखिया के पद पर आपकी पत्नी काबिज थी। वर्तमान मुखिया जागेश्वर यादव की पत्नी अनीता देवी है, उनके भी कार्यकाल को काफ़ी विवादित माना गया है। आपको क्या लगता है कि इसके बावजूद आप अपने स्तर से चुनाव जीतने के बाद विकास कर पाइएगा?
देखिए, वो मुखिया का मामला है, उसमें हम संपेच नहीं करना चाहते हैं। मैं खुद जीतेंगे तो हम पूरे विकास पंचायत में करेंगे।
आप जीतिएगा, लेकिन आपको तो मुखिया के साथ समन्वय बनाना होगा ना, तो समन्वय किस तरह से स्थापित कर पाइएगा?
देखिए, जो भी मुखिया बने हैं उनको संबंध अच्छा रहा।
आप निवर्तमान मुखिया के कार्यकाल में आपको पंचायत से कितना सहयोग मिला ताकि आप वार्ड को जो है विकसित कर पाए थे?
जी, सहयोग मिला, मैं अच्छी तरह से काज भी किए मेरा पत्नी, और आने वाले समय में भी अच्छा कार्य करेंगे।
अगर आप जीत जाते हैं, अगर आपके द्वारा लगातार दावा किया जा रहा है कि हम तीन पंचवर्षीय में हमारी पत्नी उप मुखिया थी तो विकास की है, तो आपके द्वारा अब कौन सा ऐसा कार्य रह गया है जिसे आप पूरा करना चाहेंगे?
जी, मेरा सामाजिक भवन सामाजिक भवन और पोखरा का घाट अधूरा है, वो सबसे पहले हम करेंगे। सामुदायिक भवन बनाएंगे और नली गली जो भी काज अधूरा है मैं अपने स्तर से अच्छा से काज करेंगे।
वार्ड नंबर नौ में मुख्यमंत्री सीएम सात निश्चय योजना के तहत जो जल नल की योजना हुई थी, त्योंथ पंचायत में कई योजनाएं लंबित हैं। आपकी योज, वार्ड की स्थिति क्या है, जरा बताइए जनता को।
मेरा वार्ड का स्थिति बहुत अच्छा है और रहेंगे।
तो ये थे वार्ड नंबर नौ त्योंथ पंचायत के संभावित वार्ड सदस्य उम्मीदवार रंजीत यादव, जिनका कहना है कि तीन पंचवर्षीय में उनकी पत्नी वार्ड सदस्य के तौर पर निर्वाचित हुई थी, उप मुखिया थी, काम की है, हर मुखिया के साथ समन्वय उनका अच्छा रहा है। इस बार वो खुद मैदान में आकर के अपने वार्ड का विकास करना चाहेंगे। BNN news के लिए कन्हैया मिश्रा।